अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, आज से हम अपना थर्ड चैप्टर स्टार्ट करें। थर्ड चैप्टर में पहली जो एक्सरसाइज हमने करनी है 3.1 है। थर्ड चैप्टर में 3.1 जो है वो इंपॉर्टेंट एक्सरसाइज है, शॉर्ट के लिए भी और कॉन्सेप्चुअली भी। ये integration से रिलेटेड तो नहीं है, डेरिवेशन से और डिफरेंशियल से रिलेटेड है, लेकिन बहरहाल ये थर्ड चैप्टर का पार्ट भी बनती है। अच्छा जी, पहला इसका क्वेश्चन जो है according to the smart syllabus ये है find delta x and d y in the following. ये फंक्शन गिवन है, वो इसमें कह रहा है एक्स की वैल्यू चेंज हो जाती है थ्री से थ्री पॉइंट ज़ीरो टू से। हमने फाइंड आउट करना है डेल्टा, हमने फाइंड आउट करना है डेल्टा वाई, ये ज़रा लिखने में गलती होगी, delta y and d y. अच्छा, इससे पहले ना दो चीज़ें आपने जहन में हमेशा रखनी है। एक ये कि डेल्टा एक्स और डी एक्स ये दोनों आपस में इक्वल होते हैं और डेल्टा वाई और डी वाई ये आपस में इक्वल नहीं होते, ठीक है। तो उसने कहा ये दो चीज़ें कैलकुलेट करनी है। सबसे पहले तो उसने कहा है कि x की वैल्यू जो है ना वो चेंज हो जाती है थ्री से थ्री पॉइंट ज़ीरो टू, तो इसका मतलब है x में चेंज आया तो हम सबसे पहले डेल्टा x की वैल्यू कैलकुलेट करेंगे। डेल्टा x की वैल्यू हमारे पास होगी three point zero two minus three, तो डेल्टा x हमारे पास आ गया ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो टू। हमेशा सबसे पहले हम डेल्टा x कैलकुलेट कर लेंगे। चूँकि एज डेल्टा एक्स और डी एक्स आपस में इक्वल हैं तो हमारे पास डी एक्स की वैल्यू भी ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो टू हो जाएगी। ये हमने कैलकुलेट कर लेने हैं क्वेश्चन के स्टार्ट में। उसके बाद हमने चीज़ें जो कैलकुलेट करनी है, सबसे पहले तो हम कैलकुलेट करेंगे फॉर डेल्टा वाई। अब अगर आप याद करें तो आपने डेल्टा वाई कहाँ पढ़ा था, या आपने टू पॉइंट वन एक्सरसाइज में पढ़ा था जब आप डेल्टा ऐड करते हैं ना बोथ साइड पे, तो हम वही प्रोसीजर इसका स्टार्ट करेंगे। हमारे पास y इक्वल है x square minus one, adding delta on both side, तो ये आ जाएगा delta y is equals to x plus delta x का स्क्वायर माइनस वन, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, डेल्टा वाई इस साइड पे रहने देंगे, y की टर्म दूसरी साइड पे ले जाएंगे, तो ये आ जाएगा x प्लस डेल्टा x का square minus one minus y. Y की वैल्यू तो हमें पता है, वही जो हमारे पास क्वेश्चन था तो वही हम पुट कर देंगे, तो हमारे पास आ जाएगा delta y is equals to, अगर आपका दिल है तो बेशक इसको भी ओपन कर दें तो ये आ जाएगा a square b square plus two a b minus x minus y जो हमारे पास क्वेश्चन था। चूँकि नेगेटिव साइन बाहर है तो इनके साइन चेंज हो जाएंगे, x square plus one, one one से कट गया, एक्स स्क्वायर एक्स स्क्वायर से कट गया, तो डेल्टा वाई हमारे पास आ गया delta x square plus two x delta x. अब हमारे पास एक्स की वैल्यू भी है, उसने कहा x change from three to three point zero two, मतलब एक्स की अपनी वैल्यू थ्री है, डेल्टा एक्स की अभी हमने वैल्यू कैलकुलेट की है, तो हमने सिर्फ इनकी वैल्यूज़ पुट कर देनी है। तो डेल्टा वाई हमारे पास आ जाएगा zero point zero two square plus two, x three था और डेल्टा एक्स ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो टू आ गया। अब जस्ट कैलकुलेटर से हमने इनकी वैल्यूज़ कैलकुलेट करनी है।
अब इसी तरह सारी वैल्यूज़ जो है इसका स्क्वायर लेंगे, टू को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे, उसको ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो टू से मल्टीप्लाई करेंगे, इन्हें एडअप करेंगे तो हमारे पास डेल्टा वाई की वैल्यू आ जाएगी zero point one two zero four. ये कैलकुलेटर से कैलकुलेटेड वैल्यू आएगी। अब हमने कैलकुलेट करना है डी वाई, ठीक है। डी वाई अगर आपको याद हो तो आपने सिंपल डेरिवेशन में पढ़ा था, जब आप पावर फार्मूलाज और ये अप्लाई करते थे एक्स स्क्वायर माइनस वन, तो वही काम हम यहाँ पे करेंगे, differentiate with respect to x. तो ये आ जाएगा d y over d x is equals to power पहले, पावर में से एक माइनस, माइनस वन है तो वो ज़ीरो के ख़त्म हो जाएगा। इस टर्म को मैं ऐसे लिख सकती हूँ d y is equals to two x into d x. सिर्फ ये डी एक्स उठा के दूसरी साइड पे ले गए। अब हम क्या करेंगे, वैल्यूज़ पुट कर देंगे, यहाँ पे थ्री आ जाएगा, यहाँ पे ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो टू आ जाएगा। अगेन अब यही काम करेंगे, कैलकुलेटर से कैलकुलेट करेंगे वैल्यू, तो ये हमारे पास आ जाएगी ज़ीरो पॉइंट वन टू। अब अगर आप देखें है तो इनमें स्लाइट सा ही डिफरेंस दोनों वैल्यूज़ में, बट डिफरेंस एग्जिस्ट करता है। अब हम करते हैं इसका नेक्स्ट पार्ट। नेक्स्ट पार्ट में भी सेम वही काम करना है। सबसे पहले डेल्टा एक्स कैलकुलेट करते हैं। अब अगर आप देखें उसने क्या एक्स चेंज हो रहा है टू से वन पॉइंट एट, यानी कि अब एक्स कम हो रहा है, तो हमारे पास डेल्टा एक्स क्या होगा, चेंज माइनस एक्स की वैल्यू, तो डेल्टा एक्स हमारे पास क्या आ जाएगा minus zero minus point two, ठीक है। तो ये हमारे पास डेल्टा एक्स आ गया। जो डेल्टा एक्स है वही डी एक्स भी है हमारे पास, तो ये आ जाएगा ज़ीरो पॉइंट टू, ये टर्म आ गई। अब हमने डेल्टा वाई कैलकुलेट करना है, तो अगेन वही जो आपके फाइव स्टेप्स थे उन्हीं को आप अप्लाई करेंगे, adding delta on both side, तो एक्स प्लस डेल्टा एक्स हो जाएगा इसका square plus two x plus delta x, ये टर्म आ गई। अब डेल्टा वाई इस साइड पे रहने दें, वाई दूसरी तरफ ले जाएं, तो इसको अगर आप चाहें तो साथ ओपन भी कर दें, मैं इसको फॉर्मूला लगा के ओपन भी कर रही हूँ, तो आ जाएगा a square b square plus two a b plus two x plus two delta x, इस टू को इन साइड मल्टीप्लाई कर दिया और वाई उधर जाके नेगेटिव हो जाएगा, तो यहाँ पे आ जाएगा minus x square minus two x. ये देखें ये टर्म इससे कैंसिल हो गई, टू एक्स इससे कैंसिल हो गई, तो हमारे पास जो टर्म बची वो कुछ इस तरह से आएगी, delta y is equals to delta x square plus two x delta x plus two delta x. Common भी ले सकते हैं, लेकिन हमें कॉमन लेने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ हमने सिंप्लीफाई करना है क्योंकि वैल्यूज़ तो हमारे पास सबकी हैं, बस वो पुट करनी है। डेल्टा एक्स की वैल्यू पुट की, एक्स की वैल्यू हमारे पास थी टू, क्योंकि टू से वन पॉइंट एट पे चेंज हुई थी, ओरिजिनल टू ही थी, तो zero point two plus two into minus zero point two. अब जब आप इनका स्क्वायर लेंगे, माइनस ज़ीरो पॉइंट टू का भी स्क्वायर लेंगे, इसी तरह आप ये टू इंटू फोर है इसको इस टर्म के साथ मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है, और इसी तरह जब ये सारी टर्म्स मल्टीप्लाई होंगी तो हमारे पास जो आंसर आएगा वो आएगा माइनस वन पॉइंट वन सिक्स।
या आप कैलकुलेटर से डायरेक्ट आंसर निकालेंगे। इसी तरह आप डी वाई हमें कैलकुलेट करना है तो डेरिवेटिव वाला मेथड है। फॉर डी वाई हम क्या करेंगे, क्वेश्चन लिखेंगे x square plus two x differentiate with respect to x, तो ये आ जाएगा d y over d x is equals to power formula, तो ये हमारे पास आ जाएगा। अच्छा, अब इसमें हम डी वाई इस साइड पे रहने देंगे, टू एक्स प्लस टू है तो डी एक्स उधर जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो डी वाई आ जाएगा टू इंटू एक्स हमारे पास क्या था टू प्लस टू और डी एक्स था ज़ीरो पॉइंट टू, ठीक है। तो ये आ जाएगा four six, six into minus zero point two, तो आंसर हमारे पास जो आएगा जब आप इसको मल्टीप्लाई करेंगे और कैलकुलेट करेंगे माइनस वन पॉइंट टू आंसर हमारे पास आएगा डी वाई का, यानी कि डी वाई हमारे पास ये वैल्यू आ गई। अब देख लें दोनों में डिफरेंस आपको क्लियर नज़र आ रहा है, ठीक है, किसी में ज़्यादा है किसी में कम है, लेकिन डिफरेंस एग्जिस्ट करता है। अब हम करते हैं इसका नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन भी सेम इसी तरह है, उसने कहा x change four to four point four one, तो हमारे पास डेल्टा एक्स क्या हो जाएगा four point four one minus four, तो ये ज़ीरो पॉइंट फोर वन आ गया डेल्टा एक्स। जो हमारे पास डेल्टा एक्स है वही हमारा डी एक्स है, तो ये हमने इसको कैलकुलेट कर लिया। ये क्वेश्चन का ही पार्ट है, आपने साथ ही करना है। इसी तरह पहले डेल्टा वाई के लिए कैलकुलेट करेंगे, वाई प्लस डेल्टा वाई हमारे पास आ जाएगा एक्स प्लस डेल्टा एक्स। इसी तरह डेल्टा वाई हमारे पास हो जाएगा x plus delta x minus y, y की टर्म उठा के उधर ले जाएं तो डेल्टा वाई हमारे पास क्या आ गया x plus delta x minus square root x. इसको हमने कोई सिंप्लीफाई नहीं करना, कोई इसमें हमने कोई चीज़ ऐड सब्ट्रैक्ट कुछ भी नहीं करना, सिंपल सिर्फ वैल्यूज़ पुट करनी है, कोई कुछ भी नहीं और करना, क्योंकि हमें सिर्फ इसकी वैल्यू चाहिए। एक्स की वैल्यू फोर थी, डेल्टा एक्स ज़ीरो पॉइंट फोर वन था, माइनस स्क्वायर रूट फोर, तो ये बन जाएगा square root four point four one minus two आ गया। तो जब आप कैलकुलेटर से इसकी कैलकुलेट करेंगे वैल्यू तो वो टू पॉइंट वन बन जाएगी, टू पॉइंट वन माइनस टू ये आ जाएगा ज़ीरो पॉइंट वन, तो ये आ गया हमारे पास डेल्टा वाई। अब हम कैलकुलेट करेंगे डी वाई, ठीक है, for d y. D y के लिए करेंगे तो वाई हमारे पास है स्क्वायर रूट एक्स, इसको हम लिख सकते हैं एक्स की पावर वन बाई टू। अब करेंगे differentiate with respect to x, तो ये आ जाएगा d over d x, power पहले पावर में से एक माइनस, ठीक है। अब इसमें वैल्यूज़ पुट कर दें, कोई इसको पॉजिटिव नेगेटिव दिल है तो कर लें, अच्छी बात है, नहीं भी दिल तो नो प्रॉब्लम। मैं इसको चलें ये कर लेती हूँ, ठीक है। डी एक्स दूसरी साइड पे ले जाएँ। अब इसमें सिर्फ वैल्यूज़ पुट करनी है, one over two square root four zero point four one. अब ये स्क्वायर रूट फोर क्या हो जाएगा, two, two into four, one over four आ गया डिनोमिनेटर में, और ऊपर हमारे पास ज़ीरो पॉइंट फोर वन है, ठीक है। तो zero point four one over four calculate करेंगे तो ये आपके पास आ जाएगा zero point one zero two five, ये आ गया डी वाई। अब देखें अभी भी आंसर्स में डिफरेंट है, वो डिफरेंस है, वो ज़ीरो पॉइंट वन था, ये zero point one zero two five है, ठीक है, ज़्यादा एलेबरेटेड आंसर दे रहा है। तो ये था क्वेश्चन नंबर वन। उम्मीद करती हूँ आपको आसान लगा होगा। बस दो चीज़ें याद रखनी है कि ये दोनों आपने पढ़े कहाँ थे। डेल्टा वाई आपने वो फाइव स्टेप्स में पढ़ा था, डी वाई आपने डायरेक्ट डेरिवेशन में पढ़ा था, और यही काम आपने करना है। अब हम करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन नंबर टू है, जो सबसे ज़्यादा आसान क्वेश्चन है, using differentials find d y over d x and d x over d y. अगर आप देखें एक दूसरे का रेसिप्रोकल है, मतलब दोनों में से एक वैल्यू कैलकुलेट करके दूसरे का रेसिप्रोकल ले लेना। अब उसने ये नहीं कहा कि डिफ्रेंशिएट करें, उसने कहा डिफरेंशियल्स लेने। डिफरेंशियल्स में और डिफ्रेंसिएशन में फ़र्क होता है। डिफ्रेंसिएशन जब हम करते हैं ना, let's suppose हमारे पास y is equals to x square है, हम लिखते हैं डिफ्रेंशिएट विद रिस्पेक्ट टू, तो हम d over d x लेते हैं साथ, ये इसका सिंबल होता है ये, ठीक है। फिर हम करते हैं पावर पहले, पावर में से एक माइनस, और इस साइड पे बन जाता है d y over d x, ठीक है। ये डिफ्रेंसिएशन है जो कि आपने सेकंड चैप्टर में पढ़ी है। अब इसी में देखिए डिफरेंशियल्स क्या होता है आपके पास, y is equals to x करना, डिफरेंशियल में सिर्फ आपने ये d लेना होता है बोथ साइड पे, ये d, ठीक है। फार्मूलाज टेक्निक वही हैं, वही फार्मूलाज हैं डिफ्रेंसिएशन के हैं, बस इसमें डिनोमिनेटर में कुछ नहीं आता, ठीक है। ये बस आपने एक चीज़ याद रखनी है, दोनों में सिर्फ यही फ़र्क है, ज़्यादा और कोई फ़र्क नहीं है, ठीक है। अच्छा, अब इसमें भी यही काम करना है, टेकिंग डिफरेंशियल्स हम लिखेंगे, taking differentials on both side. Formula same है, बाकी सब सेम है, सिर्फ डिनोमिनेटर नहीं आएगा, ये आपने जहन में रखना है, ठीक है। तो ये आ जाएगा डिफरेंशियल इसका आ जाएगा, डिफरेंशियल इसका आ गया, डिफरेंशियल फोर का आ गया। ये दोनों मल्टीप्लाई हो रहे हैं तो वैसे भी प्रोडक्ट रूल लगता है डिफरेंशिएशन में, इसमें भी प्रोडक्ट रूल लगेगा। X as it is, y का differential, y as it is, x का डिफरेंशियल, ये d x as it is, constant की डेरिवेशन वैसे ज़ीरो होती है। अच्छा, अब जिसमें से y common, d x common है, हम डी एक्स कॉमन ले लेंगे तो हमारे पास आ जाएगा y plus one is equals to zero. दोनों को ऑपोजिट साइड पे ले जाएं तो ये हमारे पास आ जाएगा minus d x y plus one.
हमने d y over d x calculate करना है, तो डी वाई के नीचे यहाँ पे डी एक्स लें और एक्स को दूसरी साइड पे ले जाएं, तो d y over d x आ जाएगा minus y plus one over x. ये आ गया हमारे पास d y over d x, ठीक है। अब अगर आपसे कोई कहे कि d x over d y, तो सिर्फ इसका रेसिप्रोकल ले लें। D x over d y हमारे पास क्या आ जाएगा, minus x over y plus one. ये हमारे पास इसका रेसिप्रोकल आ गया। ये मुझे लगता है आपको उससे भी ज़्यादा आसान लगेगा। अब इससे रिलेटेड एक और क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन है x square two y square is equals to sixteen. तो यही सेम काम करेंगे, taking differentials on both side. Differentials का मतलब आपने डी ले लेना है कांस्टेंट पे, अगेन जैसे डेरिवेशन अप्लाई नहीं होती अगर कांस्टेंट वेरिएबल के साथ हो तो डिफरेंशियल भी अप्लाई नहीं होता। ये आ जाएगा डी ऑफ सिक्सटीन। इस पे लगेगा पावर फार्मूला, पावर पहले, पावर में से एक माइनस, पावर छोड़ के डेरिवेशन। आपको पता है डिफ्रेंसिएशन में पावर छोड़ के डेरिवेशन एक्स की हम वन लिखते थे। अब यहाँ पे चूँकि डिनोमिनेटर में कुछ है ही नहीं है तो आप कैसे उसको कट करेंगे, ठीक है। इसी तरह वाई स्क्वायर है तो पावर फार्मूला, पावर पहले, पावर में से एक माइनस, पावर छोड़ के, कांस्टेंट की ज़ीरो हो गई। तो अगर इसको मैं सिंप्लीफाई करके लिखूँ, two x d x four sorry plus four y d y is equals to zero. Both side को चेंज कर दें तो ये आ जाएगा minus four y d y. D y side पे रहने दें, बाकी टर्म्स को दूसरी तरफ ले जाएं। यहाँ पे सॉरी डी एक्स भी था, डी एक्स को इस साइड पे ले आए तो ये आ जाएगा two x minus four y is equals to d y over d x. अब इसमें कटिंग भी आपको होती नज़र आ रही है, तो अगर मैं कटिंग कर लूँ तो d y over d x की जो टर्म मेरे पास आएगी वो आएगी minus x over two y. और अगर आपसे कोई कहे कि d x over d y calculate करना है तो just take a reciprocal of that term, तो ये आपके पास आ जाएगा d x over d y is equals to two y over x. ये हमारे पास इसका रेसिप्रोकल आ गया, ठीक हो गया। अब हम करते हैं इसका नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास exercise 3.1 का क्वेश्चन नंबर थ्री है। क्वेश्चन की स्टेटमेंट है use differentials to approximate the value of given value है, इसको हमने अप्रॉक्सीमेट करना है। लेकिन ये सबसे इंपॉर्टेंट है कि हमने डिफ्रेंशिएट नहीं करना किसी भी स्टेप में, हमने इसको डिफरेंशियल से करना है, डिफरेंशियल के मेथड से, जो मैंने अभी आपको बताया था ये Question 2 में कि डी आएगा और डिनोमिनेटर में टर्म नहीं आएगी। अच्छा, इस क्वेश्चन को करने का तरीका बहुत आसान है, बुक में भी डिफरेंट मेथड आपको दिया होगा, हर जगह आपको डिफरेंट मिलेगा। मैं आपको कंपैरेटिवली आसान मेथड बताने लगी हूँ जिससे आप करेंगे। वैसे सब मेथड ऑलमोस्ट सेम है, बस बताने का तरीका डिफरेंट है।
सबसे पहला काम आपने ये करना है कि जो भी क्वेश्चन गिवन होगा ना, उसको आपने देखना है कि वो कंप्लीट स्क्वायर या कोई ऐसी नॉन वैल्यू है जिसका आपको पता है। जैसे देखें ये फोर्थ रूट है, सेवनटीन का फोर्थ रूट एग्जिस्ट नहीं करता, तो सेवनटीन के इर्द गिर्द कौन सा डिजिट है जिसका फोर्थ रूट एग्जिस्ट करता हो, ठीक है। सेवनटीन से कम वैल्यू देखें तो सिक्सटीन का फोर्थ रूट बनता है, यानी कि टू की पावर फोर सिक्सटीन बनता है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, इसको हम लिख लेंगे फोर सिक्सटीन प्लस वन, लिख सकते हैं ना, एक ही बात है, ठीक है। अगले स्टेप में अब हम क्या करेंगे, जो भी आपके पास जब भी फंक्शन गिवन दिया हो तो आपने उस फंक्शन को x plus delta x let कर लेना, ठीक है। स्क्वायर रूट x, ये जो टर्म आपके पास होगी ना जिसको आपने स्प्लिट किया है, जिसकी नॉन वैल्यू है आपके लिए, वो x होगा और उसके साथ रिमेनिंग जो भी चीज़ आपके पास एक्स्ट्रा आई है वो हमेशा डेल्टा x होगी, ठीक हो गया। इसी फंक्शन से, यानी कि और एक्चुअली मैंने इसी फंक्शन को वेरिएबल में कन्वर्ट किया। उसकी वजह यह है कि देखें डिफरेंशियल यूज़ करेंगे ना तो ये कांस्टेंट है, जब मैं इसका डेरिवेटिव लूँगी तो ये ज़ीरो हो जाएगा, तो अप्रॉक्सीमेशन तो नहीं आएगी, तो इसको अप्रॉक्सीमेट करने के लिए मैंने इसको वेरिएबल में कन्वर्ट किया है, ठीक हो गया। इससे अगले स्टेप में मैं क्या, अगर मैं इसको कंपेयर करूँ इसी स्टेप में, तो x की वैल्यू आपके पास क्या है सिक्सटीन, डेल्टा x आपके पास क्या आ गया वन, डेल्टा x या डी एक्स दोनों एक ही चीज़ के दो नाम है, ये वैल्यूज़ भी मेरे पास आ गई। अगले स्टेप में हमने क्या करना है, इसी फंक्शन में डेल्टा एक्स को ज़ीरो पुट करके एफ ऑफ एक्स की वैल्यू निकालनी है। ये आ जाएगा फोर इंटू एक्स। हम हमेशा जो भी फंक्शन हमारे पास गिवन हो तो हम इसको लेट करते होते हैं y is equals to या f of x is equals to, तो ये इक्वल टू वाई भी हुआ, ठीक है। अब हम लिखेंगे taking differential on both side. अब बोथ साइड पर डिफरेंशियल ले लें, यहाँ पे आ जाएगा d y is equals to, इसको मैं स्किप कर रही हूँ क्योंकि आएगा तो प्राइम ही, इसका डिफरेंशियल लेने लगी हूँ इस टर्म का, ठीक है। इसको मैं लिख सकती हूँ डी एक्स की power one by four. Next step में क्या ही हो जाएगा, पावर फॉर्मूला लगेगा, तो ये आ जाएगा पावर पहले, ये वाला पावर में से एक माइनस, यानी कि इसमें से एक माइनस करेंगे तो ये आ जाएगा वन बाई फोर एक्स की power minus three by four. Denominator में ले जाएं, नेगेटिव पावर को पॉजिटिव कर दें तो एक्स की पावर थ्री बाई फोर।
ठीक है। अब इसमें हम x की वैल्यू पुट करेंगे और अपनी dy की वैल्यू कैलकुलेट करेंगे। तो dy हमारे पास इक्वल आ जाएगा वन बाई फोर, एक्स की वैल्यू अभी हमने क्या सपोज की हुई थी, ये देखिए ऊपर ही हमने सिक्सटीन कही हुई थी, ठीक है। तो ये x की पावर आ गई, x आ गया सिक्सटीन, x की value sorry three by four. Direct calculator से भी आप कर लें तो आंसर आ जाएगा। इसको लिख सकते हैं टू की पावर फोर, ये आ जाएगा three by four, four four से कैंसिल हो गया तो हमारे पास वन ओवर थर्टी टू, ये डायरेक्ट कैलकुलेटर से आप कर लीजिएगा। और डी वाई की वैल्यू आ जाएगी zero point zero three one two five. हमने एक्चुअली सिर्फ ये डी वाई की वैल्यू ही कैलकुलेट करनी होती है। अब एक फार्मूला आपने बस याद रखना है कि एक्चुअली जो आपका क्वेश्चन होता है ना एक्स प्लस डेल्टा एक्स, ये अप्रॉक्सीमेशन इक्वल होती है f of x plus d of y के। ये तो आपका क्वेश्चन हो गया, क्वेश्चन ही हमने लेट किया था ना, तो ये तो हमारे पास था four into seventeen. F of x आपके पास क्या था, अब ज़रा ऊपर क्वेश्चन में देखिएगा, ये आपने एफ ऑफ एक्स ये टर्म ली थी ना, इसमें एक्स की वैल्यू पुट करें तो क्या आ जाएगा आपके पास, सिक्सटीन की पावर फोर यानी कि टू आ जाएगा, ठीक है। तो ये आपके पास क्या बना, टू प्लस डी वाई की वैल्यू अभी आपने कैलकुलेट की है वन टू फाइव, तो ये आपके पास आंसर आ जाएगा ज़ीरो थ्री वन टू फाइव, ठीक है। ये आपके पास रिक्वायर अप्रॉक्सीमेशन आ गई। इसका मतलब होता है एग्जैक्टली इक्वल, इसका मतलब होता है आपने अप्रॉक्सीमेशन फाइंड आउट किए तो ठीक है। तो हम एक्चुअली अप्रॉक्सीमेशन फाइंड आउट कर रहे हैं इसकी, तो ये हमारा रिक्वायर आंसर आ गया। अब हम करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट इसका सेकंड पार्ट, पार्ट भी सेम इसी तरह से है। इसमें भी हमें सबसे मेन काम यही करना है कि हमने अपना एक्स चूज़ करना है कि एक्स क्या होगा। अब हमारे पास हमने ये वाइजली चूज़ करना है कि इसकी पावर वन बाई फाइव है, ठीक है, यानी कि फिफ्थ रूट है, तो किस वैल्यू का फिफ्थ रूट एग्जिस्ट करता है थर्टी वन के करीब करीब। अगर हम थर्टी देखें तो फिफ्थ रूट किसी भी चीज़ का नहीं बनता, थर्टी वन भी नहीं बनता। ये आप कैलकुलेटर से कैलकुलेट कर सकते हैं आप फिफ्थ रूट की वैल्यू, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, थर्टी टू की करके देखते हैं। तो अगर आप थर्टी टू का फिफ्थ रूट लें ना, कैलकुलेटर में यही चीज़ ऐड करें, तो आपके पास आंसर जो आता है वो टू आता है, यानी कि टू की पावर फाइव आपके पास बनता है थर्टी टू। तो ये तो थर्टी वन है, हमें एक खुद से ऐड करना पड़ेगा, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, इसको हम लिख सकते हैं इसी वैल्यू को सेम थर्टी टू माइनस वन की पावर वन बाई फाइव, ये बन गया ना थर्टी वन ही। तो क्या मैं इसको अगर मज़ीद स्पेसिफाई करके लिखूँ प्लस माइनस वन की पावर वन बाई फाइव, ठीक है, मैं आपको समझाने के लिए कर रही हूँ, ठीक है। ये पार्ट वैसे आपका ठीक है, ये आप लिख लें तो अच्छी बात है। अब इसको ज़रा कंपेयर करके आप अपने एक्स बताएं, एक्स आपके पास थर्टी टू बन गया, डी एक्स यानी कि डेल्टा एक्स आपके पास माइनस वन हो गया। अब ये माइनस वन इसलिए आया कि आपने ख़ुद से एक इसमें ऐड किया है, चेंज आपने ख़ुद से ऐड की है, एक्चुअली एक नंबर ज़्यादा आपने ऐड किया। अच्छा जी, अब इसी टर्म को हम लिखेंगे, जो भी आपका क्वेश्चन है ये आएगा एक्स प्लस डेल्टा एक्स, तो ये हमेशा हमारे पास क्या आ जाएगा, एक्स प्लस डेल्टा एक्स की पावर वन बाय फाइव, ठीक है। इसमें से हम एफ ऑफ एक्स की वैल्यू निकालेंगे तो वो हमारे पास आ जाएगी एक्स की पावर वन बाय फाइव, ठीक है। साथ ही इसका हम डिफरेंशियल्स ले लेंगे, taking differentials on both side. Differentials लेंगे तो डी वाई, इस साइड पे आपके पास पावर पहले, पावर में से एक माइनस और पावर छोड़ के डेरिवेशन, ठीक है, ये हम करेंगे, पावर पहले, पावर में से एक माइनस और पावर छोड़ के। अच्छा, अब आप कहेंगे कि प्रीवियस क्वेश्चन में तो आपने यहाँ पे डी एक्स नहीं लगाया था, आता तो है डिफरेंशियल में ऑब्वियसली यहाँ पे डी एक्स आता है, लेकिन चूंकि मेरे पास वैल्यू वहाँ पे वन थी तो इसलिए नहीं लगाया कि वन ही आनी है, अदरवाइज़ ये आना है यहाँ पे डी एक्स, ठीक है। तो यहाँ पे चूँकि मेरे पास वन के अलावा वैल्यू है तो ये मुझे लगानी पड़ेगी। तो ये मेरे पास बन जाएगा d y is equals to one by five, x की पावर हमारे पास आ जाएगी माइनस फोर बाई फाइव, ठीक है। तो ये आ गया minus four by five, d x की वैल्यू मैं अभी माइनस वन पुट कर रही हूँ, ठीक है, हो गया। पावर को पॉजिटिव करने के लिए ये आ जाएगा माइनस फाइव एक्स की पावर फोर बाई फाइव, तो आप एक्स की वैल्यू पुट कर दें थर्टी टू, तो ये हमारे पास आ जाएगा फाइव एक्स की वैल्यू आ जाएगी thirty two power four by five, ठीक है, ये हमारे पास बन जाएगा फोर बाई फाइव। तो डी वाई क्या आ गया हमारे पास minus one over five two की पावर फाइव फोर बाई फाइव, ये फाइव फाइव से कट गया, तो ये हमारे पास जो वैल्यू बनेगी ये बनेगी डिनोमिनेटर में तो एटी आ जाएगा, ठीक है। तो अब एटी आ गया, इसको हम कैलकुलेटर से कैलकुलेट करेंगे तो आ जाएगा minus zero point zero one two five, ये हमारे पास डी वाई आ गया, जो कि हमने मेन यही कैलकुलेट करना था, d y zero point zero one two five ये आ गया, ठीक है। अब हम कैलकुलेट करते हैं अपना रिक्वायर आंसर, तो हमारे पास था f of x plus delta x is equals to y plus d y. Y की वैल्यू कहाँ से हमारे पास आएगी, वाई की वैल्यू यहाँ से आएगी, ठीक है। तो यहाँ पे हम पुट कर देते हैं एक्स की जगह थर्टी टू, साथ ही आप कैलकुलेट कर लें तब भी ठीक है, ये स्टेप आप नीचे भी कर सकते हैं, उससे भी फ़र्क नहीं पड़ता। टू की power five into one by five is equals to two, तो हमारे पास वाई की वैल्यू क्या आ गई टू। अब यही वैल्यू हमने यहाँ पे लिखनी है, ये आ जाएगा two plus minus zero point zero one two five, तो यहाँ पे ये आ जाएगा जो आपका क्वेश्चन है थर्टी वन की power one by five two minus zero point zero one two five. इसको आप कैलकुलेटर से कैलकुलेट करेंगे तो आंसर हमारे पास आ जाएगा one point nine eight seven five, ठीक है। तो ये अप्रॉक्सीमेशन आ गई इसकी। इक्वल का साइन भी ठीक है, अप्रॉक्सीमेशन का लगा लें तो ज़्यादा बेहतर बात है, ठीक है। तो ये हमारा रिक्वायर आंसर आ गया। अब हम करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन है, क्वेश्चन थर्ड इसका पार्ट है और वैल्यू जो है वो कॉस ट्वेंटी नाइन डिग्री है। अब ये एक डिफरेंट वैल्यू आ गई है क्योंकि अभी आपने अलजेब्रिक वैल्यूज़ की थी, अब आपके पास ट्रिग्नोमेट्री आ गई है। ये बनिस्बत पहले वालों से ज़्यादा आसान है क्योंकि इसमें सिर्फ आपने देखना होता है कि किसकी टेबुलर वैल्यू आप आपने याद की हुई है। अगर आपको याद होगा तो बचपन से थर्टी, सिक्सटी, फोर्टी फाइव इनकी टेबुलर वैल्यूज़ आपने याद की हुई हैं। तो हमने देखना है ये किस टेबुलर वैल्यू के नियरेस्ट आता है। तो ये थर्टी के नियरेस्ट आता है तो मैं इसको लिख सकती हूँ कॉस थर्टी माइनस वन डिग्री लिख सकती हूँ ना। अब अगर मैं इससे कंपेयर करूँ तो मेरे पास x क्या बनता है थर्टी डिग्री, मेरे पास डेल्टा x यानी कि डी एक्स ये क्या बनता है, ये मेरे पास माइनस वन डिग्री बनता है, माइनस वन वैल्यू नहीं डिग्री बनता है। और इसको साथ ही मैं रेडियन में कन्वर्ट कर लूँगी क्योंकि थर्टी डिग्री को तो मैं कॉस और साइन के साथ यूज़ कर लूँगी, डी एक्स की वैल्यू मुझे नॉर्मली यूज़ करनी है तो मैं इसको पाई बाय वन एटी से मल्टीप्लाई कर लूँगी। पाई की वैल्यू भी कैलकुलेटर में होती है, आप डायरेक्टली इसको मल्टीप्लाई करके इसका आंसर लिख सकते हैं जो कि आएगा minus zero point zero one seven five, ये हमारे पास डी एक्स आ जाएगा। अब बाकी का प्रोसीजर देखिएगा, सेम वैसे ही चलेगा। जो भी आपके पास क्वेश्चन है उसको आप एक्स की फॉर्म में लिख देंगे तो ये हमारे पास एक्स और डेल्टा एक्स की फॉर्म में आ जाएगा cos x plus delta x, ठीक है। इसमें हम एक्स की वैल्यू निकालेंगे तो ये आ जाएगा cos of x which is equals to y। अब लिखेंगे taking differentials on both side, ठीक है। डिफरेंशियल्स लेंगे तो ये आ जाएगा d y, cos of x की डेरिवेशन हमारे पास क्या आ जाएगी minus sine, minus sine of x into angle की डेरिवेशन। डिफरेंशियल्स में ये लिखना ज़रूरी है, ठीक है। तो ये हमारे पास आ जाएगा d y is equals to minus sine x की वैल्यू आपके पास थर्टी डिग्री थी, ठीक है, और डी एक्स आपके पास zero point zero one seven five था। साइन थर्टी आपके पास होता है वन बाई टू, ठीक है। तो अगर कैलकुलेटर से भी कैलकुलेटेड वैल्यू आप पुट कर दें तो ये आपके पास ज़ीरो पॉइंट फाइव आ जाएगा, zero point zero one seven five. तो जब आप इनको सबको कैलकुलेटर से सॉल्व करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा और zero point zero zero nine आपके पास आ जाएगा।
ठीक है, तो अब हम फॉर्मूला लिखेंगे कि f of x plus delta x approximately equal होता है वाई प्लस डी वाई के। ठीक है, तो y हमारे पास क्या था, y की वैल्यू अब ज़रा फिर दोबारा ऊपर जाते हैं और देखते हैं हमारे पास y क्या था। Y हमारे पास था कॉस ऑफ एक्स, तो कॉस ऑफ थर्टी डिग्री हमारे पास क्या होगा, इसकी वैल्यू हमें पता है, कैलकुलेटर से भी आप निकाल लें, तो ये हमारे पास क्या आती है, वैसे तो स्क्वायर रूट थ्री बाई टू होती है, लेकिन अगर आप ये आ गया, अगर आप कैलकुलेटर से कैलकुलेट करें तो वो आपके पास क्या आ जाएगी, ज़ीरो पॉइंट एट सिक्स सिक्स और प्लस डी वाई की वैल्यू आपके पास ज़ीरो ज़ीरो नाइन आ जाएगी। ठीक है, अब आप इन दोनों को ऐड कर लेंगे तो आपके पास आ जाएगा zero point eight seven five which is your required answer cos of twenty nine degree का। ठीक है, सेम वही स्टेप्स हैं, मैंने कोई स्टेप चेंज नहीं किया। अब करते हैं इसका नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि इस एक्सरसाइज का लास्ट क्वेश्चन है। क्वेश्चन की स्टेटमेंट पहले सुन लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर फोर की उसने कहा find the approximate increase in the volume of a cube if the length of its each edge change from five to five point zero two. वो कहता है हमारे पास एक क्यूब था, क्यूब की शेप आपको पता है ऐसे होती है कुछ क्यूब की शेप। वो कहता है पहले जो इसकी लेंथ थी ना वो फाइव थी, इसके हर एज की लेंथ फाइव थी। अब मैंने इसको थोड़ा सा ऐसे मामूली सा पॉइंट ज़ीरो टू इंक्रीज़ कर दिया, इसकी हर लेंथ को इंक्रीज़ कर दिया। वो कह रहा है बताएं इसके वॉल्यूम में अप्रॉक्सीमेटली क्या फ़र्क पड़ेगा। ठीक है, ये हमने कैलकुलेट करना। हम क्या करते हैं, let x be the length of each edge. ठीक है, तो x हमारे पास क्या आ जाएगा फाइव, तो कितना चेंज किया, इंक्रीज हुआ ना चेंज, तो आपके पास डेल्टा एक्स क्या आ जाएगा ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो टू, ये आ गया। एक्चुअली आप जो वैल्यू चेंज हो जाती है ना उसमें से प्रीवियस वाली माइनस करते हैं। ठीक है, तो चूँकि वो ऐड हुआ है तो ये आपके पास ये दो वैल्यूज़ आ गई। काम वही है जो भी आपने पहले किया। ठीक है, अब वॉल्यूम क्या होता है हमारे पास, वॉल्यूम ऑफ अ क्यूब का फॉर्मूला हमारे पास होता है, हम लिखेंगे volume is equals to length into width into height. तो ये आपके पास क्या होगा, x into x into x, क्योंकि आपने एक्स ही इसको लेट किया ना, एक्स क्यूब आ जाएगा। अब आप इसके डिफरेंशियल्स ले लें। ठीक है, हम लिखेंगे taking differentials on both side.
on both side. तो ये हो जाएगा d v is equals to power पहले, पावर में से एक माइनस पावर छोड़ के डेरिवेशन, वैल्यूज़ पुट कर दें तो ये डी वी आपके पास आ जाएगा थ्री, एक्स की वैल्यू आपके पास ये थी और डेल्टा आपके पास ये था, ठीक है। तो जब आप इनको मल्टीप्लाई करेंगे थ्रू आउट सबको तो आपके पास आंसर आएगा। इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास पॉइंट फाइव आ जाएगा। पॉइंट फाइव को जब हम थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास आंसर आ जाएगा वन पॉइंट फाइव, ठीक है। ये हमारा रिक्वायर आंसर है। उसने ये नहीं कहा था कि कोई अप्रॉक्सीमेशन निकालें, उसने कहा था ये बताएं वॉल्यूम में क्या चेंज आएगा। तो वॉल्यूम में चेंज को हम डी वी से डिनोट करते हैं, तो ये चेंज हमारे पास वन पॉइंट फाइव क्यूबिक यूनिट आएगा, ठीक है। ये तो थी हमारे पास exercise 3.1। अब से ऑनवर्ड आपको ऑलमोस्ट इंशाल्लाह डेली बेसिस पे थर्ड चैप्टर की वीडियोस मिलना शुरू हो जाएंगी। एक काम आपने करना है, अगर आपको कोई क्यूरी हो या कोई भी आप वीडियो से रिलेटेड कोई भी चीज़ पूछना चाहते हैं तो आप उसको काइंडली कमेंट में लिख दीजिएगा ताकि मैं आपको साथ-साथ उसका जवाब देती जाऊँ। Thank you.